दोस्तों आज की वीडियो में आपको प्रॉपर तरीके से इस box type microwave motion sensor के बारे में डिटेल में समझाऊंगा। आप देख सकते हैं कितना छोटा सा ये Microwave motion sensor है। दोस्तों सेंसर बाबू के ऊपर आप देखेंगे यहाँ आपको एक सर्किल दिखाई दे रहा है, यहीं से ये सेंस करता है। दूसरी साइड में आप देखेंगे लाइन और न्यूट्रल के पॉइंट हैं, जहाँ आपको न्यूट्रल कनेक्ट करना है और यहाँ इसे फेज देना है। लाइन डैश से हमें लोड कनेक्ट करना है न्यूट्रल के साथ कॉमन करके। दोस्तों कनेक्शन करना भी इसका बहुत आसान है, क्योंकि इसका जो मैकेनिज्म है ये पुश इन वाला है। इसको दबा करके आप वायर फंसा करके छोड़ेंगे, आपका कनेक्शन हो जाएगा। नीचे आप देखेंगे तो दोस्तों आपको तीन पॉइंट मिल जाते हैं, जिसमें लक्स का पॉइंट है, सेंस का पॉइंट है और टाइम का पॉइंट है। बारह मिनट तक का आप टाइम सेट कर सकते हैं। तो प्रॉपर तरीके से मैं आपको कनेक्शन करके दिखाता हूँ। दोस्तों अगर और भी आप सेंसर सीरीज पर वीडियो देखना चाहते हैं तो इन सभी सेंसर के वीडियोज आपको इधर वाले प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, जहां से जाकर के आप बाकी सेंसर पर भी वीडियोज देख सकते हैं। दोस्तों बहुत ही छोटे से पैकेजिंग में आपको सेंसर रखा हुआ मिलता है, जिसको बनाया है रेट्रॉन कंपनी ने। आप चाहें तो इस सेंसर को परचेज कर सकते हैं रेट्रॉन कंपनी से, क्योंकि आपको दो साल का ब्रांड वारंटी मिलता है। तो फिलहाल मैं इसको ओपन करके दिखाता हूँ। यहाँ मुझे सेंसर और एक यूजर मैनुअल मिलता है। यूजर मैनुअल को आप डिस्क्रिप्शन से जा कर के पढ़ सकते हैं। तो फिलहाल इसको साइड में हटा करके अपना सेंसर बाहर निकाल लेता हूं। अब इसका हम समझ लेते हैं कनेक्शन करना कि किस तरीके से सेंसर का कनेक्शन करना है। दोस्तों इसका कनेक्शन करने के लिए यहाँ मैंने एक पावर सप्लाई ले ली है, आपको दिखाने के लिए यहाँ एक बल्ब कनेक्ट किया है और तीन कनेक्टर। आप देखेंगे तो एमसीबी से एक फेज वायर को उठा करके यहाँ इस फर्स्ट वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर दिया, जैसा आप देख सकते हैं। न्यूट्रल वायर भी यहाँ से उठा करके इस बीच वाले पॉइंट पर कनेक्ट कर दिया और दोनों न्यूट्रल को लूप बना लिया है, जो मेरा एक बल्ब का न्यूट्रल पॉइंट है। बल्ब को फेज देने के लिए इस कनेक्टर को मैंने यूज किया है। दोस्तों सेंसर का जो एल पॉइंट है इसको मैं यहाँ फेज पर फर्स्ट टर्मिनल पर लगा दूंगा। जो मेरा न्यूट्रल वाला पॉइंट है यहाँ बीच वाले टर्मिनल पर, और जो मेरा एल डैश है इसको मैं यहाँ कनेक्ट कर दूंगा जहाँ से मेरा लोड कनेक्ट हुआ है। तो कनेक्शन करके आपको दिखाता हूँ। दोस्तों सेंसर का कनेक्शन करना बहुत आसान है। आप देखेंगे कि पहले वाले टर्मिनल पर मैंने रेड वायर कनेक्ट कर लिया है, जो मेरा लाइन का पॉइंट है। कुछ इस तरीके से इसके अंदर आप इंसर्ट करोगे, इसको दबा करके ये प्रॉपर तरीके से लॉक हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं ये लॉक हो गया है। इसी तरीके से मुझे यहाँ न्यूट्रल वाले वायर को भी लॉक करना है। कुछ इस तरीके से इस पिन को प्रेस करके ये न्यूट्रल वाला वायर भी मेरा लॉक हो गया है, अब नहीं निकल रहा, आपको हिलाकर भी देखना है। अब इसके अंदर मुझे आउटपुट में जो मेरा एल डैश है यहाँ से एक वायर कनेक्ट करना है, जो मैं येलो वायर कनेक्ट कर देता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं येलो वायर जो आउटपुट है इसको भी मैंने कनेक्ट कर लिया है। तो यहाँ से पहले मैं पावर सप्लाई को बंद कर देता हूँ और इसका जो मेन पावर सोर्स है उसको मैं कनेक्ट कर देता हूँ। तो मेन पावर सप्लाई को मैंने कनेक्ट कर लिया है। कुछ इस तरीके से आपको दिखाने के लिए जैसे ही मैं इसको ऑन करूँगा तो एक बार मेरा बल्ब ऑन होगा।
मैंने पावर सप्लाई को ऑन कर दिया, बल्ब मेरा ऑन हो रहा है। दोस्तों इसका आपको सेटिंग करके दिखाता हूँ किस तरीके से सेटिंग करना है। जो आपका लग्ज वाला पॉइंट है, अगर आप इसको दिन में ऑन करा रहे हैं, जैसे अभी लाइट है तो दिन हो गया तो यहाँ मैक्सिमम करेंगे। अगर रात में ऑन कराना चाहते हैं तो इसको नीचे करना है। ये जो सेंसिटिविटी है इसको फुल कर दीजिए। टाइम आप कितनी देर तक ऑन कराना चाहते हैं, मतलब जैसे ही कोई पर्सन एंट्री किया तो ये सेंस करने के बाद लाइट को तो ऑन करेगा, लेकिन कितनी देर तक ऑन रखे। जैसे 12 मिनट आपने कर दिया तो 12 मिनट बाद लाइट ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगी। तो फिलहाल हम बिल्कुल कम कर लेते हैं आपको दिखाने के लिए। मैं रूम से बाहर निकल जाता हूं और बाहर से जब अंदर प्रेस हूँ। लेकिन एक चीज़ का और ध्यान रखें, अगर आप इसको इस तरीके से बॉल पर लगाते हैं तब ये जो रेडियस है 180 डिग्री में सेंस करेगा। अगर आप इसको इस तरीके से लगाना चाहते हैं तो ये 360 डिग्री का सर्किल बनाएगा 2 से 3 मीटर का। तो कुछ इस तरीके से अभी मैं सेंसर को रख देता हूं और रूम से बाहर निकल जाता हूं, फिर आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से मुझे सेंस करके मेरे लाइट को ऑन करेगा। दोस्तों आप देखेंगे कि यहाँ मैंने motion sensor को कनेक्ट करके रखा है और यहाँ मैंने बल्ब लगा दिया है जिससे प्रॉपर आपको दिखाई देगा। मैं रूम से थोड़ा बाहर निकल जाता हूँ और उसके बाद मैं अपनी बॉडी के अंदर कोई मोशन नहीं करूँगा। यहाँ गेट के बाहर आकर के खड़ा हो गया। थोड़ी देर के लिए मैं ऐसे ही खड़ा रहूँगा, बॉडी के अंदर कोई भी मोशन नहीं करूँगा। तो 10 सेकंड में मेरा लोड ऑफ हो जाएगा क्योंकि हमने 10 सेकंड का टाइम सेट करके रखा है। अगर मैं अपना एक पैर भी पीछे बढ़ाता हूँ, जैसे ही मेरी बॉडी में मोशन हुआ, motion sensor ने अपनी लाइट को ऑन कर दिया है। थोड़ी देर के लिए मैं यहाँ फिर से खड़ा हो जाता हूँ बिना मोशन के, तो लोड मेरा ऑफ हो जाएगा। आपने देखा जैसे मैंने एक पैर पीछे बढ़ाया फिर से मेरा लोड ऑन हो गया है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो वीडियो लाइक कर देना, अगर अच्छा नहीं लगा है तो आप डिसलाइक कर सकते हैं, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ऐसे यूजफुल वीडियो देखने के।